Hello friends welcome to my YouTube channel Manu idea and Jugaad. Friends आज हम बहुत ही टेस्टी एकदम गर्मा गर्म और टेस्टी मटर का पराठा बनाने वाले हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में जाके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये टेस्टी मटर का पराठा कैसा लगा। फ्रेंड पराठे के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, आटा तैयार कर लेते हैं, ताकि क्या है कि जब हम स्टफिंग करेंगे तो उसके पहले हमारा आटा अच्छे से फूल के सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ देखिए मैंने आटा लिया हुआ है, आप अपने कितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से आप आटा ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो बड़े कटोरी से आटा लिया हुआ है। अब इसमें मैं दो चम्मच तेल डालूँगी। ये देखिए ये छोटा चम्मच है। तेल से क्या है कि आटा सॉफ्ट रहता है और स्टफिंग हमारी बाहर भी नहीं निकलती है। और मैं इसमें नमक डालूँगी। नमक भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब हम खाते हैं तो अगर हम नमक नहीं डालेंगे आटा में तो क्या है कि आटा सादा सादा लगता है। स्टफिंग में सिर्फ़ हमारे नमक लगता है, तो इसलिए आटे में भी नमक ज़रूर डालिए। तो बस अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इसका एक सॉफ्ट आटा गूंथ लूँगी। आटा सॉफ्ट होना चाहिए, नहीं तो क्या है कि जब स्टफिंग भर के हम बेलेंगे तो हमारी स्टफिंग बाहर आने लगती है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इसका आटा तैयार कर लेती हूँ। फ्रेंड, स्टफिंग बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पैन रख दिया है गर्म होने को। मैं इसमें एक चम्मच तेल डालूँगी। एक से डेढ़ चम्मच ही तेल डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालूँगी, ये आधा टीस्पून जीरा है। थोड़ा सा जीरा तड़क जाएगा तो फिर हम इसमें ये देखिए थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ, इसको काटने की ज़रूरत नहीं, मैं ऐसे ही डाल दे रही हूँ क्योंकि सब चीज़ों को तो बाद में पीसना ही है। दो हरी मिर्च डाल रही हूँ और ये अदरक का एक टुकड़ा है, इसको थोड़ा सा ऐसे काट देती हूँ चार हिस्से में। देखिए सब थोड़ा सा भुन जाएगा तो फिर हम इसमें मटर डालेंगे। मैं इसमें हींग डाल दे रही हूँ क्योंकि कई लोग को मटर से गैस बनती है, जैसे हमारे घर के जो बड़े होते हैं तो हींग से क्या है वो डाइजेशन के लिए अच्छा रहता है। तो थोड़ा सा मैंने इसमें हींग डाल दिया है। अब मैंने यहाँ पे दो कटोरी देखिए मटर लिया हुआ है, तो मटर डाल दूँगी। अच्छे से चला के इसको मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। मटर क्या है गल के कम हो जाएगी, इसलिए टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। हल्का सा लाल मिर्च डाल दे रही हूँ मैं, थोड़ा सा देखिए धनिया पाउडर डाल दे रही हूँ और हल्का सा मैं एकदम ये देखिए एकदम आधा जो मसाले के चम्मच होता है गरम मसाला डाल दिया मैंने। अब इन सबको ढक के हमको पकाना है। अच्छे से सबको मिक्स कर देंगे, गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे ताकि हमारा मटर गल जाए और ढक के हम इसे पकने देंगे, थोड़ा मटर को गलने देंगे। तीन चार मिनट बाद इसको वापस खोलेंगे और फिर थोड़ा मिक्स करेंगे। मटर जब हमारा सॉफ्ट हो जाएगा तब तक हमको इसको पकाना है।
फ्रेंड देखिए, हमारे मटर कैसे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसको खुला ही थोड़ा सा दो मिनट और भूनेंगे ताकि इसका जो पानी है वो अच्छे से सूख जाए। फिर इसके बाद हम ठंडा हो जाएगा ये तो हम इसको मिक्सी के जार में डाल के इसका एक पेस्ट बना लेंगे। हमें इसे थोड़ा सा रफ ही ग्राइंड करना है, एकदम महीन नहीं बन, पीसना है। तो देखिए मैंने अभी गैस की फ्लेम तेज कर दी है और तेज फ्लेम में मैं इसको थोड़ा सा सूखा कर लूँगी। ये देखिए हमारे मटर कैसे सॉफ्ट हो गए हैं। देखिए दबाने से एकदम फट रहे हैं। आप चाहे तो मटर को पीसने के बाद भी ऐसे फ्राई कर सकते हैं या ऐसे खड़ा फ्राई करके फिर पीस सकते हैं। दोनों ही तरीके हैं जो आपको इजी लगे, आप उस तरीके का कर सकते हैं। तो अब मैं गैस फ्लेम बंद कर देती हूँ और इसको ठंडा होने देती हूँ। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसको मिक्सी के जार में डालेंगे। फ्रेंड देखिए, हमारा मटर पूरा तरीके से अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब मैंने यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है। तो अब मैं सब इसको इसमें डाल दूँगी। देखिए, मैंने सब मटर मट, मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब मैं इसका एक पेस्ट बना लूँगी। इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है। हमें इसे ऐसे ही सूखा चलाना है, नहीं तो पानी हम डालेंगे तो फिर वो थोड़ा सा पनियल पनियल लगेगा। तो अब मैं इसका एक पेस्ट बना देती हूँ। देखिए, इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेना। इसमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो अच्छे से स्टफिंग नहीं होगी। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। थोड़े से मटर क्रश हैं, थोड़े से एकदम चिकने हैं तो इसी में इसका टेस्ट आता है। एकदम ही हम इसको स्मूथ कर देंगे ना तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो थोड़े से मटर देखिए, आप देख रहे होंगे, आपको दिख रहे हैं। तो इसी तरीके से इसका पेस्ट बनाना है। फ्रेंड देखिए, मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले आटे की लोई तोड़ लेंगे। कि आटा भी हमारा अच्छा सॉफ्ट हो गया है, फूल गया है। तो मैं इसकी एक थोड़ी सी बड़ी लोई तोड़ूँगी, क्योंकि पराठा स्टफिंग करनी है तो थोड़ा सा बड़े साइज़ का हम लोई लेंगे। देखिए, मैंने इतने बड़े साइज़ की लोई ली है। थोड़ा सा मैं इसको सूखा आटा में डिप करूँगी और इसे ऐसे रोल कर लेंगे। इसके बाद हाथ से इसको ऐसे राउंड राउंड करना है, बीच में पतला नहीं करना है, साइड साइड से पतला करना है और एक ऐसे कटोरी जैसा इसका हम बना लेंगे। ये देखिए, और इसमें मैं एक चम्मच स्टफिंग भर दे रही हूँ। बहुत ज़्यादा स्टफिंग नहीं भरना है, जितना आपके आटे का साइज़ आएगा लोई का उतना ही भरिए। तो देखिए मैंने इतना स्टफिंग भर दिया है। तो हाथ से ऐसे प्रेस कर लेंगे अंगूठे से।
और ऐसे राउंड राउंड करेंगे और इसी में मैं आटे को दबा दे रही हूँ। आप चाहे तो निकाल भी सकते हैं। फिर से हम इसे सूखे आटे में डिप करेंगे और इसका एक सॉफ्ट हैंड से पराठा बेल लेंगे। मटर क्योंकि गीला होता है, सॉफ्ट होता है, इसलिए इस, उसकी स्टफिंग जल्दी बाहर नहीं आती है, वो आटे में ही अच्छे से चिपक जाती है। तो बस इसे ऐसे घुमा घुमा के बीच में आपको लगे तो सूखा आटे में डिप करना है और आपको बेल लेना है। ये देखिए जो एक दो खड़े मटर रहे वो ही ऐसे बाहर निकल रहे हैं, बाकी नहीं निकलते हैं। पूरी स्टफिंग अच्छे से आटे में चिपक जाती है। तो देखिए मैंने बड़े साइज़ का पराठा बना लिया। अब मैं इसको तवा में डाल दूँगी जो हमारा ऑलरेडी गर्म हो चुका है। अब हम इसको पलट पलट के दोनों साइड से सेक लेंगे। एक साइड जब सीख जाएगा तब हम पलट के दूसरे साइड से भी सेक लेंगे। आप पराठे का साइज़ अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। बस इसे घुमा घुमा के अच्छे से दूसरे साइड भी सेक लेना है। फ्रेंड देखिए पराठा दोनों तरफ़ से सीख गया है तो हम इस पर तेल लगाएँगे। आप घी बटर जो भी लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। अब इसे पलट के मैं दूसरी तरफ़ से भी ऐसे तेल लगा लूँगी। फ्रेंड मटर के सीज़न में यदि मटर का पराठा नहीं खाया तो फिर सीज़न का कुछ मज़ा नहीं आता है। सीज़न में ही तो ये सब चीज़ें अच्छी लगती है और ठंड के टाइम पे डाइजेशन भी सबका सही रहता है। हम कुछ भी हैवी ऑयली खा सकते हैं। तो मटर के सीज़न में आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए और बच्चों को भी खिलाइए, उन्हें टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये टेस्टी तो है ही, साथ में हेल्दी भी होता है। तो बस पलट पलट के अच्छे से दोनों तरफ़ सेक लेना। ये देखिए हमारा मटर का पराठा बन के रेडी है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ प्लेट में। और बाकी का भी हम इसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए, दूसरा पराठा भी मैंने ऐसे ही बना लिया। बड़ा बड़ा साइज़ का पराठा बना रहे तो एक ही पराठे में सबका पेट फुल हो जाएगा। इसे भी मैं ऐसे ही सेक लूँगी। एंड लीजिए, हमारा एकदम मटर का गर्मा गर्म पराठा बनके रेडी है। आप इसे अचार, सॉस, चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। वैसे ये सादा भी अच्छा लगता है, पर मेरे पास चटनी भी है और सब्ज़ी भी है तो जिसे जिसके साथ खाना है, दही के साथ, किसी के साथ भी खा सकता है। तो देखिए एकदम गर्मा गर्म टेस्टी मटर का पराठा बनके रेडी है।